नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्रागत करता हूं आपका अपने चनल फॉरंसिक साइंस में डॉक्टर वुपेश में और जैसा कि कल सबके सुनने में आया कल से बहुत बड़ी चर्चा चल रही है किस तरीके से समीर वानखेड़े को इन 6 केसे में से हटाया गया है पर हमने यह भी बात की समीर वानखेड़े ने खुद यह पेटिशन दाखिल की थी कि उन्होंने खुद हाई कोट से अपील की कि इन 6 केसे में यानि कि जहां पर नैशनल इंटरनेशनल ट्रैफिकिंग का मामला है बहुत बड़े बड़े नाम है तो बहां पर इन केसे में जो है बब फोड़ेंगे तो यही वह एक बंब यह मैं आपको बता दूं यहीं वह एक बंब पहला बंब यानिकी जांच जब सेंट्रल एजंसी को देदी गई यानिके आप यह समझे जब तक जांच जोनल डारेक्टर के पास थी मुंबई के पास थी तब तक उद्दव ठागरे सेंट्रल एजंसी पर कोई भी उंगली नहीं उठा सकता जी हां दोस्तों यह दूस्रा सींगम कर दिया है यह में और हाई कोट ने और समीर वार्णकेडे ने मिलकर सद्धार संजय सिंग्स यहां पर तैनाथ कर दिया है जिए वहीज कौमन वेल्द गेम में जो पूराचा-ा गुआ था उसका भी खुलासा किया था उड़ी सामें इन्होंने कैई सारे ड्रग काटल को पकड़ा है जब उड़ी सामें यह इनकी पोस्टिंग थी और दोस्तों इन्होंने बहुत बड़े-बड़े कारणामें किये हैं और हमको फिर एक और सिंगम मिल गया समीर वानने के सा सबसे यह सारी जाच दोस्तों अब आगई है सेंट्रल के पास अब कोई भी नहीं बच पाएगा और हाना कि हम इसको सोच सकते हैं इस तरीके से के समीर वान खेड़े इन्फ्लूएंस नहीं हो रहे थे बांकी लोग इन्फ्लूएंस हो एंगे नहीं दोस्तों समीर वान पर वो फिर भी नहीं हुए और सेंट्रल टीम को इंफ्लूएंस करना उतना ही मुश्किल है क्योंकि अब यह केस इतना बढ़ चुका है यानि के छोटी सी कगार से लेकर बड़ी कगार बड़ी पैमाने पर आ चुका है तो अब कोई भी अगर इंफ्लूएंस होगा यानिके पहले इसना पच्चेस करोड़ की बात आई एठारे करोड़ की बात आई पचास लाग की बात आई गवाब अदर रहे थे तो इन सब चीनों को मद्दे नजर रखते हुए पूरी की पूरी जांच दोस्तों यहां पर सेंट्रल टीम को सेंट्रल नार्कोटेक्स ब्यूरो को सौंप दी गई है और यहां पर हमको बहुत बड़े अचीवमेंट्स देखने को मिलेंगे इसी आशा के साथ हम फिर से मिलेंगे एक बार हम जानते हैं कि यहां पर हमको पॉजिटिव रहना चाहिए और यह बहुत ही अच्छा कदम उठाया गया है सेंट्रल गॉर्मेंट के के दुवारा उनकी जान को परसंट खत्रा भी था उन पर बहुत सारे आक्षे प्लग रहे थे तो उन्होंने कहा अब मैं इसका मूत और जवाब देते हुए अपने साथ रिंग में एक और शीर को उतार लिया है एक और सिंगंग को उतार लिया है तो अब यह जंग दोस्तो बहुत बड़ी हो गई है बहुत ही खतरनाक हो गई है देखते हैं कि क्या होता है बहुत बहुत धन्यवाद